अभी आपको बताया जा रहा था बहुत सारी बातें आपने सिखी है, समझी है, पहले भी आप जानते हैं मेरे बारे में भी अभी कहा गया कि हमने बहुत बड़ा काम कर दिया है ये सुनके भीतर से कई बार अच्छा भी लगता है लेकिन सची बात बोलनी चाहिए कि किया किसने मैं बार बार एक फर्मूला कहता हूँ साव आपके लिए भी है, सब के लिए भी है व्यक्ति में इतनी हैसियत है नहीं और हम तो ये कहते हैं कि साव अल्ला महरवान तो गदहा भरवान जिसकी ताकत, जिसकी सक्ति, जिसका बल जो स्वैंग स्रिस्टी में परिवर्तन करने के लिए अपना चक्र चला रहा है मनुस्य के पास यही समस्या है कि वो सोचता है कि हमने किया महाभारत की पूरी लडाई हो रही थी और पूरे लडाई में सबसे प्रमुक भूम का किसका था अरजुन का था टौपर था उस समय आयस तिरकमान में और अरजुन को लगा कि साहब इस युद्ध को तो मैंने जीता है और जब सारा युद्ध समाप्त हुआ पाचो पांडव जिनको ये घमंड था कि पूरे युद्ध को हमने क्या किया जीत लिया क्रिस्न क्या कर रहे थे क्रिस्न कुछ नहीं कर रहे थे वो तो रत का रस्सी पकड़े हुए थे और एक सारे लोग गए बरबरीक नाम के एक थे जिनका सरकत गया था उनसे किसाब ये पूरा युद्ध देखा है इससे पूछा जाए कि युद्ध में सही में किसने सबसे जादे महत्वण भूम का निवाई सारे लोग पूरे पांडव ये सोच के वहां गए चाती चौरा करके कि नाम किसका आएगा हम लोगों का ही आएगा वहां जब पहुँचे तो बरवरीक ने कहा कि पूरे युद्ध में तो मैंने सिर्फ एक ही वेक्ति को युद्ध करते हुए देखा और किसी को नहीं देखा तो अरजुन को लगा साइद मेरा नाम लेगा युद्ध विस्टीर को लगा अरे साव हम धर्मराज हैं मेरा नाम लेगा भीम को लगा हम तो अभी लौज में भरपेट खाना खाके आए हैं मेरा नाम लेगा लेकिन उसने किसी का नाम नहीं लिया उसने कहा आप पूरा युद्ध तो सिर्क्रिस्न लग रहे थे मैंने देखा कि सब जगा यही खड़े थे अरे साव हम लोगों को नहीं दिखाई परा यह जो पूरे युद्ध निर्मान योजना का आंदोलन चल रहा है बैक्ति कोई भी दिखाई दे हम दिखाई दें आप दिखाई दें वो दिखाई दे वो दिखाई दे लेकिन वही समर्थवान सक्ता इसको करने जा रही है बैक्ति की ताकत नहीं है अब सबहग्य साली हैं वो लोग जो इस आंदोलन के इस अभियान के भागिदार बने हैं वो बड़े प्रम सबहग्य साली है भगवान ने उन्हें ये मौका दिया है इस काम को करने के लिए कभी-कभी क्या होता है जीवन में आदमी को समझ में नहीं आता है कि हम सही काम कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं कन्फ्यूज होने लगता है और समाज भी उसे कन्फ्यूज करने लगता है कि साब कहां फस गए तुम अभी मैं समस्ति पूर गया था अपने गाउ रात्री में मेरे आवास पर दो दरोगा जी मिलने आए दोनों बर्दी में गाउ के कुछ लोग भी उनके पीछे पीछे आचनक सारे आठ बजे रात में मेरे को सूचना मिला कि दरोगा जी आपसे मिलने आ रहे हैं पूरे भरदी में हैं वो और गाउ के भी कुछ लोग तो मैंने सोचा साब रात्री में कहां का दरोगा आ गया मिलने आज तक तो कभी मिला नहीं था आया और सीधे पैर्चु के परणाम किया भाईया हम युवा मंदल से जुरे हैं सुने आप आए हैं तो मिलने से अपने को रोक नहीं पाया सारा लोग हमारी इक्चा तो यही है हमेशा बोलते हैं कि हमारा गाईत्री पडिवार आने वाले दिनों में जिस भी डिपार्टमेंट में जाए पता चले दो-चार लोग तो अपनी भाई हैं उसमें बैंक में जाए ये लोन लेना है साब वहां सिक्छा वाला लेना है अपनी मेनेजर साहब में जाओं कोई दिक्कत नहीं भगवान की योजना बहुत बड़ी है और इस योजना में हम सब लोग सामिल हैं बिश्वास होना चाहिए कि हम जहां हैं वो समन्ने जगर नहीं है ये भगवत किर्पा है कि हम लोग खड़े होके बोल ले रहे हैं ये भगवत किर्पा है कि कुछ अच्छे कार इंदीनों कर रहे हैं इन दिनों बुड़ा कारे करने के लिए अगर खोजा जाए तो बहुत लोग मिलेंगे, मैं सची बात आप होस्टल में चलो और कोई चंदा काटने चलना है, मैं बताता हूँ आप पत्ना के विभिन होस्टल में छात्रा बास में चलो और लरकों को कहो कि चलो साब घर घर का, S.S.C. का, मैं कल सरधात्री पाठी जी से हमारी बात्ची थो रही थी कल, तो मैंने कहा हम बिहारी लोग बड़े समर्थवान है, कुछ भी कर गुजरने की मद्दा हमारे भीतर है, बोल के कोई देखे, यूँ चुटकी बजाते, अगर कहेंगे कि साब इस बांडरी वाल को तोरना है अभी, एस्टेडियम बाला, तोर देंगे सर, एक घंटा के अंदर अंदर, पता चलेगा कि वहाँ कोई बांडरी, था ही नहीं, लेकिन इनको अगर कहें, जोडना है, जोडना है, टाइम नहीं है, इफाल्तु वाला काम है, इसी ओरजा को, इसी इनरजी को, कनवर्ट करना है, निगेटिब से, यह काम आसान नहीं, लेकिन हम लोग कर रहे हैं, हम लोग कर रहे हैं, किसके बल पर कर रहे हैं, किसके बल पर अंगद किसके दरवार में पहुँचा था कोन होस्टल में अंगद पहुचा रावन के दरवार समझाने के लिए और आप जानते हो कि अंगद ने अपना पैर लगा दिया कि इसको उखार के दिखाओ सारे योध्धा कोई सफल नहीं हुए रावन आया तो रावन को तुन्हों ने कहा मेरा पैर क्यों पकरने आया है स्रीराम जी का पैर पकरो जब वो अंगद लौड के बांदरी सेना में पहुचा युवा मंदल में युवा मंदल बांदरी सेना भगवान का तो पुछा अच्छा ये बताओ तुम जो उस होस्टल में गए थे जहां बम बनता है तुमको डर नहीं लगा कहा डरने वाला बात कहा था हम अपने बल पर थोड़े गए थे हम तो आज भी देख रहे थे कि स्रीराम जी का ताकत है कि नहीं हम पैर लगा दिये तो हम लोग भी अपने बल पर थोड़े कूदते हैं कई वार लड़ाई होता है जगड़ा होता है तो लोग कहता है अरे किसके बल पर तु कूदता है तो आप लोग कहते हो कि हम भाया के बल पर कूदते हैं हमरा भाया जिन्दाबाद जिन्दाबाद वाले है ये बल जो है न ये हर इंसान के भीतर है positive और किसको बढ़ाना है यही निर्णे लेना है और यही है ध्यान और गाईत्री मंत्र अच्छे विचार युवाओं को सीधा करना और मेधख को तौलना अगर मेधख को तौलिएगा तो दो मेधख भागेगा दो मेधख को तौल ही ने युवाओं को सीधा करना आसान बात नहीं है गुर्देव ने कहा बेटा उल्टे को उलटके सीधा करना तो उल्टे को उल्टा कैसा जाए ये आएगा हम बिहार के हैं अमर घर हो मुकामा अग पहले ही डिरा रहा है कि मुकामा है मतलब समझ लो हमको तो उसको भी वो दवंगई दिखाना पड़ता है वो सोचता है ये भी दवंग है भगवान का ये चीज जो है इंसान के जीवन में अगर परिवर्तन आ जाए अध्यात्मिशी का नाम है इस्प्रिचुलिटी इस्षी का नाम है और हमारे गाहित्री परिवार में ये अभियान चलाया जा रहा है प्रधान मंत्री जी कहते हैं मेकिंग इंडिया हम कहते हैं प्रधान मंत्री जी आपका मेकिंग इंडिया तब सफल होगा जब making youth युवा बनावा आंदोलन जब तक युवा युवा नहीं बनेगा आपका making India सफल नहीं होगा और युवा बनाने का जो आंदोलन है वही गाइत्री पडिवार का है आपको गे साब हम तो युवा हैं हाँ दिखतो रहे हैं मुलटका हुआ है अब जाएंगे खाना बने धूप भी लगता है बहुत है लुक मार देगा ताव हम तो चाहते हैं मार दे आपको माप करना भाई आप लोग बने चल ये कमजोर पिलपिली हिलने वाला नुकडी हो जाते तो शादियों कर लेते अच्छा है भाई कर ले तो अच्छे सादियों नहीं समलेगा भाई यहाँ वो सादि हुआ था था क्या हुआ वो भाग गई पावर क्या केतनों देखो साब जमाना पावर कहा है बाहर की भीतर अभीतर वाला पावर कैसे जगेगा यह गाई तरी मंत्र है यह उपासना है एस्मार्ट यूआ एस्मार्ट किसको कहते हैं निसान रनजन को नहीं शाव एस्मार्ट तो उसको कहते हैं जिसकी चाल को देखने के लिए लोग खड़े हो जाते हैं कि सेर जा रहा है। जिसकी पर खड़ा हो जाईए जुन्ड के जुन्ड दिखाई पड़ेगा। पावर तो है पावर तो हनवान जी के पास भी था। हनवान जी के पास भी बहुत पावर था। आज भी है। लोग लड़ू लेके खड़ा रहते हैं खाईए। लेकिन जाव हनवान जी को भी पता नहीं था कि उनके पास पावर है। सीता जी का जब अपरन हुआ। तो भी समुद्र के किनारे सर पर हाथ दिये बैठे थे। चार गो फरम भरे हुए हैं। एको समुद्र से उरने वाला पते नहीं चल रहा है किधर जाएं। क्या करें। घर वाला अलगे दवाब बनाता है का हुआ रही। अगनियों बीर में तो ढुक जा। उदर चे जामबंत जी आते। थोड़ा बुजर्ग थे जामबंत जी। जामबंत जी ने देखा कि ये आज का नौजवान है। ये, सरपनाथ दिये बैठा है, समुदर के किरारे की भैकेंसी। जामबंत जी पूस्ते हैं। क्या हुआ इसवर फाइनली अगनी भीर में धुके तो धुके नहीं तो गाउँ चले जाएंगे। जामबंद जी ने हनमान जी को कहा रहे हनमान जी आप में तो इतना ताकत है इतना ताकत है एक समुद्र को कौन कहे ऐसे हज्जारों समुद्र को आप पल में लांग सकते हो अच्छा हम तो सोचे ऐसा ही लाउज में रहते हैं एको टेबूल है एको कुरसी है एको कुकड़ी है वो करा में सिटी मर वाते है खाते है खेसारी के गाना लगाते है और एक तब हर्मान जी जगे युवा मंडल में उसके बाद समुद्र तो लांगा ही लांगा रावन को ये पूरे लंका में आग लगा दिया लवज के लवज में आग लग रहाता विचार करांती अभियान सब गुर्देव का किताब पर रहा है सब सुबा सुबा होस्टल में उठके ओम भुड़वस्वा ओम भुड़वस्वा ओम भुड़वस्वा आज पतना का कोई लोज होस्टल ऐसा नहीं है जहां 10, 20, 50 लोग सुबा उठके ओम भुड़वस्वा ओम भुड़वस्वा कर रहा है पूरे लंका में आग लग गया और रावन को ये कहते हुए छोड़ दिया हनुमान जी ने कि तेरा बद्ध भी हम ही करते लेकिन ये काम परभू स्री राम को करना है इसलिए छोड़ के जा रहा है ये पावर ये सरीर बनाने से पावर नहीं मिलता है इतो भाईसा है सल्मान खन के बड़ी गाड को देखे हैं सल्मानों खन से मजबूत है सल्मान खन हो जाएगा टैलेंट अंदर की चीज है और यही अध्यात में ध्यान है टैलेंट अंदर की चीज है और ये अगर जग जाए तो मैं चैलेंज के साथ कहता हूँ बिहार नौकरी लेने वाला प्रदेश नहीं नौकरी देने वाला प्रदेश बन सकता है ये ताकत खाली ताली मारे से बुर्वक बुषता है रे सब बुर्वक बुषता है सब के हम समझते हैं हम तो चेहरा देख के पकरते हैं कि कौन-कौन लोग चपल चोर बैठा है आप लोग नहीं, आप लोग तो अच्छे लोग हैं देखने से ही सरीफ लग रहे हैं और ये लोग भी कम नहीं है इन ये लोग भी है अरे राम राम, पूछिये मत, खत्रा इधर भी है? हाँ, मैं एक सची घटना बता रहा हूँ कि खत्रा इधर भी है ये लोग भी अपनी दुनिया में हैं मगर न जाने चंद्रमा पर जाएंगे, कि मंगल पर जाएंगे माफ करना, साब धान रहना इस अब बाला जो सपना देखाता है, इस अब धूरत है इसके सपना में कभी मत फसना हम दिल दे चुके सनम अद दिले दे दिया तो तुम बचा हुआ कई से है रहे? आज कल तो, अरे हम लोग के जमाने में तो छिठी खुल के सुनिये कमजोर आप लोग भी नहीं है, बेवकुप बनाते हैं यह बत, आज कल तो सब छी फिडिये में मिलता है वाटसब खोलिये दूगो दिल भेज़ दीजी असच में हूँ कहे कि यह दिल लाओ दूसर का दिन से उसका नमरे बलोग कर देगा कि वाँ अपर वाँ इका, अरे इस सब भकवास है अपने को बनाओ बन गए न वही दिल है उसके बाद तो इलो को काओ गए कितनी खाना बना दीजी अगर तुम डियस्पी बन जाओ दरोगा बन जाओ इंस्पेक्टर बन जाओ तो इस में से दुनिया में कहीं साधी होगा तो अपने हस्बेंड को बोलोगी खाना बना दीजीगा जाओ न बना के रखेंगे जमाना बदलने वाला है हमारे गुरू ने साफ साफ कहा है आने वाली सदी नारी सदी महिलाओं का जमाना आ रहा है इनका जा रहा है परवे नहीं करता है इस मोबाइल देखता है इसको नुकरी कहां से मिलेगा लड़किये सब को जादे नुकरी मिल रहा है अई सब चाहिए सही है खाली एक आद को कोई कहीं कहीं ढुक जाता है तो हम लोग टीका चन्दन लखे रहते हैं ले लगा देख रहा पर ये गा तब नुकरी मिलेगा माफ करना मैं आप लोगों से निवेधन करना चाहता हूँ आप अध्यात्म को समझो प्रंपुज गुर्देव की सक्ति को समझो नहीं समझोगे तो बैठने से थोड़े कुछ होता है बैठिये न और कहिएगा तो अगला बार से उजरका जाजिम बिचवा देंगे बैठिये बैठने से नहीं होगा करने से होगा करने से होगा नहीं हम संडे को इसलिए आते हैं भाई आप जो बोलते हैं तो बढ़ा अच्छा लगता है अच्छा हैं अरे उचक्का चोर अब क्या कहीं हैं गेस्ट लोग बैठे हैं नहीं ते इन लोग के हम धुलाई बढ़ियां से करते इन लोग को इतना बढ़ियां से धोते हैं कि ये लोग ये अभी आया होगा दू-चार-दस उगो नया अभी सुगो इसमें अब उए हमको देख रहाओगा हमारे कुर्ता को और जब मंदिर में प्रवेःस करता है जो नया पहला दिन आता है गाइत्री पड़िवार में कोई फुषला के लाया, सम्झा के लाया आ गया, तो नीचे जब मंदिर में आता है तो ऐसे प्रणाम करता है CCTV में देखते रहते हैं अभी इनका servicing class लेंगे last में अजब इनका servicing कर देते हैं और तब यहां से जब इन लिकलते हैं चुकि इनका बास्तवी, यह अपना आवकाद यह भुला गया है इसको इस समझ में नहीं है इसलिए भाई यहां आने का मतलब यह होता है अपने आपको जगाना अगर हमने अपने आपको आप लोगों से भी निवेदन है कि आप उपार्षना करो ध्यान करो गाईत्री मंत्र करो अब आप पूछोगे कि हम गाईत्री मंत्र कहेंगे तो हमको सब पंदिताईन कहेगा अच्छा कहने वाला का आउकाद कितना है अरे भाई हम किस से अपना उदाहरान ले हम तो कहते हैं साब अगर हमको बोलना होता है उदाहरान तो हम तो मुके संबानी का नाम लेंगे भारत का तो कम से कम सब से घनी मनी बैकती है मुकेस अंबानी अपने बेटी के साधी में कौन सा मंतर बजाया था गायत्री मंतर आप मुकेस अंबानी से बढ़ है ना है हम तो गली में जाते हैं इसे मुर के अब को ना में हमर घार है माप करना आश्चर जो होता है माफ करना भाई आप किसे बड़े है अगर नाम भी लेना है हम तो बिराट कोहिली का नाम लेंगे जो भाई सेलिब्रेटी है पतनी भी मिली तो साधारन नहीं अनुसका मिली आपको कोन मिलेगी अभी माला जपिये मुश्किल है अभी बिहार में साधी नहीं हो रहा है कलेगो कलेगो फेस्बुक पार बिहार का लड़का का रहा था देखिए परते परते हमरा सब बाल ऊड़ गया 32 साल उमर हो गया हमारे कई दोस्ट का साधी हो गया बच्चा भी हो गया हम तो हैसा ही है देख़ि आंदोलन कर रहे हैं जिंदावाद जिंदावाद नहीं पढ़िएगा नहीं कुछ कीजिएगा तो जोला चाप student को लेकर देखिए देश के लिए जैसे जोला चाप doctor उसी तरह जोला चाप student ये इसलिए समझ लीजिए ये ही गाहित्री मंत्र है जो आपको अंदर से बल भी दे देता है ताकत भी देता है सक्ति भी देता है और आपको अपने कारे करने की छमता जो कारे आप करते हैं पूरे मन से करते अभी भाई बता रहे थे कि 40 जगा बाल संसकार साला चलता है आसान बात है क्या कोई NGO नहीं कोई ये नहीं ये भाई लोग चला रहे हैं सांदार चला लोग दातों तले अंगली दबा लेता है कि यह चला कैसे रहे इसलिए आप जहां बैठे हो जिस महासक्ती के गोद में बैठे हो इतना कहने के बाद भूर बाद भी अगर आप नहीं जगोगे तो आप समझ लो मैं तो यही कहूंगा आप आपके दुरभग्य का क्या कहा जाए इसलिए सुभग्य का यह च्छन है भगवान ने सब को मौका दिया है यह कौन साल चल रहा है दो हजार 23, 24, 25, 26 यह तीन साल बड़े ही मुश्किलों से बड़े हुए कोई भी घटना दुर घटना घट सकता है समाज में इर्षया, द्वेस, घिर्णा, मुकदमा, दूसरे का संपत्ती कबजा करना, हानी पहुचाना यह बड़े पैमाने पर इंदीनों होंगे लेकिन अच्छे लोग भी अच्छाई का परचार इंदीनों उससे कई गुना ताकत से करेंगे लड़ाई दोनों तरप से चल रहा है, 2026 तक महरसी अर्विंद, नाम सुना है आपने ICS, Indian Civil Service, इतने उस जमाने में महरसी अर्विंद पढ़ने में इतने टैलेंटेट थे Cambridge University, कौन? आप कौन इनवर्सिटी? बजार समिती मेरा थी Cambridge University, पढ़ने में इतना जीनियास, जिसको Cambridge University ने 27 वार गोल्ड मेडल दिया वो बैक्ती, ICS मन किया और पांडी चेडी के आस्रम में जाके तपस्या किया, ध्यान किया और तपस्या और ध्यान की सक्ति जब महरसी अर्विंद के जीवन में आया तुन्होंने कहा, मैं देख रहा हूँ, भारत का भविश्व बहुत ही उज्ज्वल है भारत दुनिया का महा सक्ति बनेगा, भारत पूरे विश्व को रास्ता दिखाने वाला बनेगा जबकि उस समय हमारा देश गुलाम था उनकी बातों को सुनके लोग हस सकता था, लेकिन उन्होंने दूर तक देखने की चमता थी और उन्होंने कह दिया है, दो हजार शब्विश तक भारत एक ऐसा सक्ति शाली रास्त बनेगा पूरी दुनिया को अगर अमें चाहिए तो भारत ही वो रास्त होगा जिस से उसे मदद लेने की आवेस शकता पड़ेगी, वर्ल्ड में दूसरा कोई रास्त है समय ये समय है साबधान रहने का, साबधान रहने का लोग आत्म हत्या कर रहे है युवा आत्म हत्या कर रहे है युवा आत्म हत्या कर रहा है फासी लटकड़ा है मैं कई अभी मैं समस्ती पूर में गया वहां कई लोगों ने कहा कि युवा डिप्रेशन में जा रहा है इंटर और मैट्री के लड़के डिप्रेशन में जा रहे ह से दूर होगा पढ़ाई का प्रेशर है घर का प्रेशर है सवारा प्रेशर है लेकिन प्रेशर मुक्त करने का कोई मेठड उसके पास नहीं है यह ध्यान और गाहित्री मंत्र अगर इसको नहीं फैलाया गया तो आप समझ लीजिए आने वाला समाज आपके जीवन में सारे चीज उपलब्द होंगे लेकिन सांती नहीं होगा आज मैं कई घरों में जाता हूँ आप भी जाते होगे उसके घर में सारे सुकसुदा बड़े पड़े हैं सोफा सेट टीवी सेट डिनर सेट सब सेट माइंड अपसेट सारा चीज में देखता हूँ आश्चर जो होता है लोग मकान बनाते हैं बड़े खुस होते हैं कि हमने मकान बनाया है गड़ी प्रवेस का कार्ड हम लोगों को भी कई बार मिलता है हम लोग भी जाते है बड़ा दिखाता है यह मारवल वहां से मंगाया है जैपूर से मंगाया है मकराना से मंगाया है यह चमकता है, उसमें चेहरा देखो कीचेन बाद में दिखाएगा, बात्रूम पहले दिखाता है ये ज़र्णा देख रहे हैं, बडिया बाला है ये जब गिर्ट, अरे यार क्या बाला, कुछ दिन के बाद उसके यहां जाईए वो इतना टेंशन में है कि कोई बात्रूम में गया, मेरा ज़र्णा न खराब कर दे अरे भले मानास, तुने ऐसा चीज क्यों लगा लिया, जो तुम हमेशा डिप्रेशन में रहता है कि कोई गया तो कहीं नौब जोर से घुमा दिया इंसान न जाने कहां सुकसुदा खोज रहा है असान्ती है, असान्ती है लड़का का फोटो आया, लड़की खुश हो गई, बहुत सुंदर है, समक रहा है चेहरा कुछ दिन के बाद मिलिये नहीं ठीक आदमी नहीं है साव उनके व्यक्तित्तों को सुधारिये व्यक्तित्तों ही इंसान को दुखी करता है और व्यक्तित्तों बनाने का जो विज्ञान है जिसको आप परसनाल्टी कहते हैं अभी PDC का कोर्स भी चलेगा परसनाल्टी डेवलप्मेंट कोर्स यह वही है, अगर परसनाल्टी आपका बन गया तो संसार के किसी कोना में रहेंगे कोई भी कार करेंगे आपके जीवन में सुकून मिलेगा शान्ति मिलेगा और आप धुनिया में पता का आपका लहरते रहेगा मैं यसी शुभकामना के साथ कि आप सब खुब आगे बढ़ें लेकिन कड़ें, ध्यान भी कड़ें और गाहित्री मंत्र तो आप कितने लोग करते हो इसमें ध्यान गाहित्री मंत्र? जूट नहीं बोल रहे हो ना? जूट बोले तो उल्टा अशर होगा हाँ, चलो साथ, बहुत बहुत सब कामना, धन्यवाद